अगर आपने हमारी चैनल को भी तक सस्क्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सस्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों को सेर कीजिए कि हमारे अगले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे दोस्तो ये औस्टो केलसियम एक केलसियम की दवा है जिससे हड़िया तथा माल स्पेसियों को केलसियम मिलता है और उससे हड़िया मजबूत होती हैं जिसमें केलसियम एंड बिटामिन D3 पाए जाते हैं और ये GSK कमपनी का बना हुआ है दोस्तों ये हड्डियों तथा दात के लिए बिसेश बनाया गया है इसमें दो गुना केल्सियम पाए जाते हैं और ये इसमें 30 टेविलिट होते हैं दोस्तों दोस्तों जो बढ़ती उमर के बच्चे होते हैं उनके लिए ये दवा आश्टोकेल से बहुत ही फायदेमंद होता है उसका उपयों क्यों कर सकते हैं और इसकी प्राइज आप देख सकते हैं 162 रुपे और 70 पैसे हैं और ये नॉवंबर सन 2020 का बना हुआ है एक्सपाइरी डे कॉंटेंस के बारे में आपको हम बता दें जिसमें बिटामिन D3 400U मिलता है और 200MG केलसियम मिलता है इसमें डोज के बारे में जान लीजिए दोस्तो अगर कोई छोटा बच्चा है तकरीबन 3 या 4 साल का तो एक टेबलेट सुबा साम में कभी भी एक टेबलेट वो ले सकता है और अगर कोई बड़ा वेक्ती है तो उन्हें सुबा साम एक एक टेबलेट लेना है दोस्तो इसको लेने के लिए पानी की भी जरूरत नहीं पड़ेगी और क्योंकि ये थोड़ी मीठी गोलियां होती है चुएवल गोलियां होती है इसको हम चूब कर भी खा सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है और कोई इसमें कड़वी भी नहीं है आपका बच्चा भी अच्छे से इसको ले सकता है कोई दिक्कत नहीं है कोई-कोई बच्चे होते हैं दवा खाने में बिल्कुल भी नहीं उनको इंट्रेस्ट रहता है पसंद नहीं आता है तो और बहुत परिसान करते हैं तो बिल्कुल ये दवा ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं रहेगा आराम सिखा सकते हैं इसको दोस्तो अगर आपके सरीर में कैलसियम की कमी हो तो ही लीजिए औस्टो कैलसियम का दवा अगर कमी ना हो तो मत लीजिए नहीं तो कैलसियम की मात्रा जादा हो सकती है ये काज की बोतल में ही आता है दोस्तों कोई कोई बच्चे होते हैं जिनके दाथ तूट जाने पर जल्दी निकलते नहीं हैं और जो महिलाए होती हैं प्रेग्नेंसी के बाद उनकी रेड़ की हड़ियों में दर्द होता है और जो सीजर करवाई होती है उनको भी जादे से जादे परिसानी होने लगती है तो ऐसे में वो भी औस्टो केल्सियम का यूज कर सकती है जिसको डॉक्टर ने बताया हो कि आपको केल्सियम की कमी हो तो वो भी औस्टो केल्सियम का यूज कर सकते हैं और केल्सियम की कमी को दूर कर सकते हैं और केल्सियम फासफेट और फासफोरस बिटामिन D3 हैं दोस्तों बिटामिन D3 बढ़ते बच्चों के लिए बहुत बड़ा स्रोग और जो बुड़े बुजुरुग हैं अगर आपके घर में तो उन्हें भी ये ऐस्टो केल्सियम खिला सकते हैं और ये बहुत अच्छा आईए फिर मिलते हैं अगरी वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद टे केर